हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल आपके। उम्मीद करता हूं आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। राजस्थान में अध्यापकों की बहुत बड़ी भर्ती निकली है। आप यहां पे देख सकते हैं 48,000 पद है, 48,000 पदों पे भर्ती निकली है। यदि आप इस भर्ती के बारे में जानना चाहते हैं, इस भर्ती का फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, इस वीडियो में क्या होने वाला है, एक तो आपको डिटेल बताई जाएगी कि क्या क्वालिफिकेशन है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस है। उसके बाद में इसी वीडियो में आपको फॉर्म भर के भी मैं दिखाने वाला हूं पूरा का पूरा फॉर्म कि कैसे आप ये फॉर्म भर सकते हो। यदि आप ये वीडियो देखते हो तो आपको ये पता चल जाएगा कि योग्यता क्या है, और यदि आप फॉर्म भरने वाले हैं, आपके पास योग्यता है तो फॉर्म भरने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको चाहिएंगे। यदि आप ये जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। knowledge TV desi taau YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सही समय पर सही अपडेट मिलती रहे। और इंडिया का कोई भी कैंडिडेट इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकता है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, ठीक है, चाहे आप किसी भी स्टेट के हों। <coughs> सबसे पहले डिटेल देख लेते हैं। राजस्थान एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से भर्ती निकाली गई है। थर्ड ग्रेड टीचर की ये भर्ती है। थर्ड ग्रेड टीचर की ये भर्ती 48,000 इसके अंदर वैकेंसी आपके लिए अवेलेबल है। यदि आप फॉर्म भरना चाहते हो तो general category, OBC category, EWS के लिए 450 रुपये फीस है, ठीक है, और SC ST के लिए 250 रुपये फीस है। जो कैटेगरी देखी जाएगी वो केवल राजस्थान की देखी जाएगी। यदि आप बाहर से हैं तो आपको जनरल में फाइट करना पड़ेगा, ठीक है। 21 दिसंबर से लेके 19 जनवरी के बीच में फॉर्म भरे जाएंगे। exam इसका 25 से 28 फरवरी 2023, यानी कि exam डेट भी घोषित कर रखी है 25 से 28 फरवरी, ठीक है। 18 से 40 साल इसमें एज मांगी गई है। एज की काउंटिंग आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। इसमें आपकी लेवल 1 और लेवल 2 दो प्रकार की वैकेंसी है। पीआरटी के लिए 21,000 है और टीजीटी के लिए 27,000 वैकेंसी है। यदि आप पीआरटी के लिए अप्लाई करते हो तो आपके पास में डीएड या बीएड होना चाहिए, साथ में रीट क्वालिफाई होना चाहिए आपका। इसके अलावा जो टीजीटी की वैकेंसी है 27,000 पोस्ट है, बीएड होनी चाहिए आपके पास में, प्लस में रीट क्वालिफाइड होना चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं जी। यहाँ पे टीजीटी में आप देख सकते हैं अंग्रेजी की, हिंदी की, विज्ञान, गणित, सामाजिक अध्ययन, संस्कृत, उर्दू, सिंधी, पंजाबी, ठीक है, ये आपकी वैकेंसी है, सब्जेक्ट है। रिटन exam होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, मेडिकल exam होगा, ठीक है। तो ये तो थी इसकी डिटेल। अब ये फॉर्म यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं ताकि आपको पता चल जाए कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट जरूरी है। एक तो आपने देख लिया होगा कि रीट क्वालिफाई होना चाहिए आपका, रीट क्वालिफाई होना चाहिए। जेबीटी है तो आप पीआरटी की अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपके पास बीएड है तो आप टीजीटी की अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है जी, चलते हैं जी अब फॉर्म भर के देखते हैं जी। तो जो आपका ये फॉर्म भरा जाएगा ये recruitment.rajasthan.gov.in इस वेबसाइट से आपका भरा जाएगा। सबसे पहले आपको SSO ID generate करनी अपनी। राजस्थान में जैसे आधार कार्ड एक बार बनता है, वैसे ही SSO Rajasthan में एक बार बनता है, वो आईडी आपको जनरेट करनी है। उससे आपको लॉगिन कर लेना है। जैसे ही आप लॉगिन के ऊपर क्लिक करोगे आपको इस तरीके से क्या है ये वैकेंसी लिखी मिलेगी। मुझे यहाँ पे आप देख सकते हैं लेवल 1 का अप्लाई करना है। यहाँ पे लिखा हुआ है लेवल 1, ऊपर लिखा हुआ है लेवल 2, दोनों प्रकार के क्लिक है। यहाँ से अब लॉगिन आईडी जो SSO ID मैंने बताई है उससे आपको लॉगिन करना है। यदि आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, SSO ID एक बार बनती है, यदि आप बनाना चाहते हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस से जाना है। यदि आपने पहले भी फॉर्म भरे थे तो आपको लॉगिन के प्रोसेस से शुरू करना अपना काम। तो लॉगिन कर लेते हैं फटाफट से। लॉगिन हो गया है तो यहाँ पर आप देखिए ये दिखाई दे रहे हैं आपको कि कौन सा लेवल आपको अप्लाई करना है। ये ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट है। SSO की बेस पे जो भी भर्तियां निकलती है वो इसी तरीके से भरी जाती है दोस्तों। यहाँ पे रीट लेवल सेलेक्ट करना है, आपके पास कौन सा है, लेवल 1 है, लेवल 2 है। उसके बाद में वर्ष सेलेक्ट करना है कि आपने कब क्वालिफाई किया है रीट, ठीक है, exam ईयर और रोल नंबर क्या है। ये ऑटोमेटिक काउंट कर लेगा, आपका डाटा उठा लेगा कि आपके कितने नंबर आए थे इस रोल नंबर के बेस पे। मैं भी दिखा देता हूं, देखिए यहाँ पे मैं रोल नंबर अभी एंटर कर रहा हूं और फिर गेट डाटा के ऊपर क्लिक करना है। गेट डाटा के ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है, रोल नंबर एंटर करके ये ऑटोमेटिक आपकी डिटेल उठा लेगा। अब ये देखिए ये नाम आ गया, male Ishwar Singh Ompati, date of birth आ गई, कितने महीने कितने साल का हो गया ये, उस जो इन्होंने मांगी है 1 जनवरी 2024 को ये डेट काउंट करेंगे, ठीक है। कैटेगरी यहाँ पे आपको सेलेक्ट करनी है, कौन सी कैटेगरी है, फिजिकल हैंडीकैप है या नहीं है, यदि नहीं है तो not applicable click करना है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन नहीं आएगा। फिर आपका धर्म सेलेक्ट करना है आपको, हिंदू सेलेक्ट लेते हैं। फिर मैरिड है, अनमैरिड है, सिंगल है, जीवन साथी का नाम क्या है यदि आप शादीशुदा हैं तो। सारे डॉक्यूमेंट का आपको पता चल जाएगा इस वीडियो में कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ती है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट स्कैन होते हैं। उसके बाद में 1/6/2002 से पहले आपके कितने बच्चे थे, जीवित बच्चे कितने हैं और बाद में कितने बच्चे हुए, टोटल आज के दिन कितने बच्चे हैं आपके, वो यहाँ पे आपको एंटर करना है, ठीक है। तो 1/6/2002 से पहले कोई बच्चा नहीं था इनका, तो मैंने यहाँ पे 0 कर दिया। और 2002 के बाद में इनका एक बच्चा था तो मैंने 1 कर दिया, यहाँ पे ऑटोमेटिक 1 आ गया, अभी इनका एक बच्चा अभी हाल में है। मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना है, ठीक है, क्या है, मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना है। आगे चलते हैं जी।
ईमेल आईडी एंटर कर दी मैंने। अप्लाइंग फॉर, ये आप राजस्थान के अनुसूचित क्षेत्र से संबंधित है या नहीं है वो आपको अप्लाई करनी है। आपको स्पेशल एजुकेटर की वैकेंसी के लिए अप्लाई करना है नहीं करना है, यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे जनरल एजुकेशन के लिए अप्लाई करना था इस कैंडिडेट को, स्पेशल एजुकेटर के लिए नहीं अप्लाई करना था। अब यहाँ पे आपको एड्रेस कंप्लीट करना, अपना एड्रेस यहाँ पे लिखना है, जो भी आपका गांव का नाम है, शहर का नाम है, आपकी गली का नाम है, हाउस नंबर है, आप यहाँ पे लिख दीजिएगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पे एंटर कर रहा हूँ और ये फॉर्म मैंने कंप्लीट भरा है। तो कोई भी यदि आप सवाल पूछना चाहते हैं फॉर्म भरने संबंधित तो आप पूछ सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आपको अपना जो एड्रेस है वो डालना है। तो सारी डिटेल डाल के मैंने ओके पे क्लिक किया। उसके बाद में यहाँ पे आपकी इंडियन है, आप क्या है, आपका होम स्टेट कौन सा है, हरियाणा है, होम डिस्ट्रिक्ट कौन सा है वो सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, उसके बाद में क्या आप एक्स सर्विसमैन है, यदि है तो यस कर लीजिए, नहीं है तो नो सेलेक्ट कर दीजिएगा। स्पोर्ट्स पर्सन है आप, यदि है तो यस, अदरवाइज नो कर दीजिएगा। ठीक है, आप राज्य सरकार के कर्मचारी हैं या नहीं है स्थायी, तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए अपनी डिटेल। आपकी इनकम 2.5 लाख से कम है या ज्यादा है वो बता दीजिए, यस नो कर दीजिए। ठीक है, ये जो बेनिफिट मिलेगा केवल राजस्थान के लोगों को मिलेगा। ठीक है, ओबीसी जो ये एनसीएल बोलते हैं, नॉन क्रिमिनल, वो कुछ फंडा है यहाँ पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस कर्मचारी, भाई आप यदि गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो उसके हिसाब से आप सेलेक्ट करते हैं, तो लेकिन ये नहीं था तो नो कर दिया मैंने। कोई एडिशनल एज रिलैक्सेशन चाहिए आपको तो यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद में शैक्षणिक योग्यता, सबसे पहले आप इसको टिक जरूर कर लीजिएगा, यहाँ पे है ये, इसको टिक मार्क जरूर कर लीजिएगा। यहाँ पे अब आपको अपनी डिटेल एंटर करनी है, तो भाई 10वीं की डिटेल डालनी है, भाई सब्जेक्ट क्या थे उसमें, कौन से बोर्ड से करी है, रोल नंबर क्या है, रिजल्ट आपका सीजीपी में है, नॉन सीजीपी में है, परसेंटेज में है, तो यहाँ पे आपको अपना पासिंग ईयर और यहाँ पे आपको परसेंटेज कितनी आई। ठीक है, उसके बाद में यहाँ पे आप देख रहे होंगे रोल नंबर यहाँ पे एंटर करना आपको। उसके बाद में ऐसे आपको 12th की या ग्रेजुएशन की, यदि आप +2 लेवल वाली, जैसे आप जेबीटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, पीआरटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो आप यहाँ पे +2 एंटर कीजिएगा। यहाँ पे दो ऑप्शन आएंगे, 12th या ग्रेजुएशन, 12th equivalent या ग्रेजुएशन इक्विवेलेंट। तो यहाँ से आपको सेलेक्ट वन पे एक सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं फटाफट से डिटेल है वो डाल देता हूँ यहाँ पे।
तो यहाँ पे सारी क्वालिफिकेशन है वो लगभग एंटर हो चुकी है। यहाँ पे देखिए मैंने ग्रेजुएशन की डिटेल अभी एंटर करी है जेबीटी के बाद में। ये कैंडिडेट बोला कि भाई आप मेरी ग्रेजुएशन भी डिटेल दिखा दो इसके अंदर, तो मैंने यहाँ सारी की सारी डिटेल है वो एंटर कर दी है। और यहाँ पे नेक्स्ट का बटन है या सेव का बटन है, उस पर क्लिक किया। अब आगे आएगा ये पेज अपना। यहाँ पे आपको अपना फोटो अपलोड करना है। यहाँ पे अपने साइन फोटो 50 KB से लेके 100 KB के बीच में होना चाहिए और सिग्नेचर 20 KB से लेके 50 KB के बीच में होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे बॉडी मार्क बताना है, भाई कोई टूट फूट का निशान है आपके, कोई विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क, ये आपको यहाँ पे दिखाना है। तो फटाफट से फोटो और सिग्नेचर है वो अपलोड कर देते हैं। तो फोटो आ चुका है, आप देख रहे हैं स्क्रीन पे। अभी साइन और उठा लेते हैं। और KTDT online education app पर राजस्थान जीके का स्पेशल बैच चल रहा है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। क्रैश कोर्स है राजस्थान जीके का, आप ज्वाइन करना चाहें तो कर सकते हैं। और राजस्थान CET का क्रैश कोर्स भी चला हुआ है, यदि आपने फॉर्म अप्लाई कर रखा है तो आप राजस्थान CET का क्रैश कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं 12th level वाले के लिए, ठीक है। क्रैश कोर्स है ये। तो यहाँ पे फोटो और साइन आ चुके हैं। उसके बाद में जो बोर्ड आइडेंटिफिकेशन मार्क है वो यहाँ पे एंटर कर देते हैं फटाफट से। और यदि आप कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं ना तो ये जो नंबर स्लाइड हो रहे हैं इनके ऊपर कॉल कर सकते हैं या डायरेक्ट KTDT app पे आके आप डेमो देख के कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। पूनम कंवर मैम के द्वारा ये राजस्थान जीके का बैच है वो चलाया गया है। यहाँ पे अब आपको 30 प्रेफरेंस डालनी है सिटी की, जॉब लोकेशन की 30 प्रेफरेंस आपको डालनी है। तो फटाफट से जो प्रेफरेंस है वो डाल लेते हैं। यहाँ पे आप जैसे ही सेलेक्ट करोगे ना, सेलेक्ट किया वो ऑटोमेटिक वहां नंबर 1 पे आ जाएगा, फिर दूसरा सेलेक्ट किया वो दूसरे नंबर पे आ जाएगा, फिर तीसरा सेलेक्ट किया इस लिस्ट में वो तीसरा ऑटोमेटिक तीसरे नंबर पे आ जाएगा। तो फटाफट से सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे वो सिटी सेलेक्ट कर ली मैंने, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक किया तो आपकी सारी की सारी डिटेल है यहाँ पे आ गई है। तो यहाँ पे कैंडिडेट को अपनी डिटेल चेक कर लेनी चाहिए कि उसके नाम की स्पेलिंग सही है या गलत है। जो भी यहाँ पे डिटेल है वो एक बार वेरीफाई जरूर करनी चाहिए। यहाँ पे इस कैंडिडेट की सारी की सारी डिटेल है वो आ गई है। मैं अब स्क्रॉल करके थोड़ा सा दिखा देता हूँ कैंडिडेट को।
तो ये कैंडिडेट की सारी डिटेल है भाई, ठीक है। आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर, ये उसकी क्वालिफिकेशन की सारी डिटेल है। यहाँ पे आपको रोल नंबर, ईयर और ये जो अपनी परसेंटेज है वो चेक कर लेनी चाहिए। उसके बाद में नीचे आपका प्रेफरेंस है, ठीक है ना। ये कैंडिडेट चेक कर रहा है अपनी डिटेल को, ये उसकी जो प्रेफरेंस है। यहाँ पे देखिए फीस अभी तक सबमिट नहीं हुई है, इसको यस करना है और फाइनल सबमिट के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। फाइनल सबमिट यहाँ पे एक्सेप्ट करना है, फाइनल सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। अब ये अपनी जो फीस है उस पेज पे आ गया है। यहाँ पे आपको पे फीस के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे हम फटाफट से जो फीस है वो सबमिट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फीस में भी कौन कौन से ऑप्शन आ रहे हैं। यहाँ पे आपको नेट बैंकिंग से करनी है तो ऊपर वाले क्लिक की हमसे फिर बैंकिंग सेलेक्ट कर लेना। यदि आपको एग्रीगेटर या आप एटीएम कार्ड और उनसे करना चाहते हैं तो आप नीचे वाले ऑप्शन पे जाके यहाँ पे अपना ऑप्शन है वो सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। एटीएम कार्ड का भी है, कोई भी बैंक सेलेक्ट कर लेना। ये वो फंडा नहीं है कि आपका बैंक कौन सा है, वो चक्कर नहीं, यहाँ पे कोई भी बैंक सेलेक्ट कर लेना, कार्ड पे जाना, यहाँ पे आपको फटाफट से अपनी डिटेल है वो एंटर कर देनी है। तो मैंने बैंक की डिटेल, एटीएम कार्ड की डिटेल एंटर कर दी है। अब मोबाइल के ऊपर ओटीपी आ गया, वो ओटीपी यहाँ पे एंटर करना है, सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। देख लेते हैं आगे क्या प्रोसेस होने वाला है आपके सामने। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप किस चीज़ का वेट कर रहे हैं, आप फटाफट से लाइक कर लीजिए। आगे भी आपको इसी प्रकार से वीडियोज मिलती रहेगी, आप चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखना। तो यहाँ पे पेमेंट सक्सेस हो गई, देखिए ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल, एप्लीकेशन नंबर ये है। यहाँ से आप अपनी फीस की रिसिप्ट है वो प्रिंट कर लीजिए और उसके बाद में दोबारा से लॉगिन करके आप अपना जो प्रिंट आउट है फॉर्म का वो आप निकाल दीजिए, ठीक है। यहाँ पे माई रिक्रूटमेंट पे जाके हम प्रिंट आउट अपने फॉर्म का वो भी निकाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए व्यू एप्लीकेशन और यहाँ से अब इसको प्रिंट निकाल लीजिए। जो आपका फॉर्म है, राजस्थान में कोई भी रिक्रूटमेंट है उनमें से लगभग 80% वैकेंसियों का फॉर्म इसी तरीके से भरा जाता है। सेम यही पैटर्न है, SSOID का ही उसमें यूज किया जाता है। जिसमें भी SSOID का यूज किया जाएगा उसमें पैटर्न यही रहेगा। ये मैंने 48,000 जो वैकेंसी निकली है टीचर की, PRT और TGT की, मैंने वो फॉर्म आपको भर के दिखाया है।
तो आज की इस वीडियो में इतना ही। आपको पता चल गया है डॉक्यूमेंट क्या चाहिए है, कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड होते हैं, कौन से नहीं होते। अपलोड सिर्फ आपकी 10th और 12th की मार्कशीट होती है और कुछ नहीं होता। सॉरी, आपके जो फोटो और साइन है सिर्फ वो होता है और कुछ नहीं होता। फोटो और साइन, ठीक है, फोटो और साइन। 48,000 वैकेंसी इसके अंदर, और लास्ट डेट भी मैंने आपको बताई थी, ठीक है। मैं एक बार दोबारा से लास्ट डेट आपको बता देता हूं कि लास्ट डेट क्या है इस भर्ती के लिए, यदि आप अप्लाई ही करना चाहते हैं तो। फॉर्म आपके शुरू हो चुके हैं, लास्ट डेट है 19 जनवरी, ठीक है, अप्लाई कर लीजिएगा। कोई समस्या आए तो आप मुझसे बात कर सकते हैं, बता देता हूं मैं। आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं 70 15 24 34 91, 70 15, या फिर दूसरा नंबर और है 70 56 0 43 491, ठीक है, 70 56 0 43 491। धन्यवाद, भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।